देश के सबसे पसंदीदा डिबेच्छो देश की बहस में दीपक्च और असिया का अपने तमाम दर्च को और तमाम पैलिस को साधन नमस्कार आप जानते हैं किसान अंदोलन कई महिनों से गाजीपर और ठीकरी बॉर्डर पर चल रहा है कोरोना की दूसरी लहर के बावजूद भी किसान अंदोलन जारी है बार-बार किसान निताओं से अपील की जा रही है कि वो टीकरी और गाजीपुर बॉर्डर को खाली कर दें, सिंधो बॉर्डर को भी खाली कर दें, लेकिन किसान निता अभी भी वहाँ पर डटे हुए हैं, उनका ये कहना है कि किसान आंदोलन को नए सिरे से शुरू किया जाएगा, लेकिन इस बीच किसान आंदोलन के अंदर एक लड़की के साथ बलतकार और उसकी दुखत ब्रत्यों की खबर ने किसान आंदोलन कारियों के चेहरे पर बहुत बड़ा सवालिया निशार लगा दिया है किसान आंदोलन से जुड़े निताओं ने ये माना है कि लड़की की दुखत ब्रत्यों होई थी यही नहीं लड़की की दुखत ब्रत्यू के बाद उसका सारवजनिक तौर पर शवयात्रा निकाली गए और उसको शहीद का दर्जा दिया गया लेकिन अब लड़की की पिता की शिकायत पर 6 लोगों की खिलार फ़ाई अर्दर जोई है इसी पर हमने आज का पूल पूछा था आज का सवाल पूछा था किसान का साथ देने आई बेकी के गुनहागार कौन इसे 85 फीदी लोगों ने देश की बहस का मुद्दा बनाना चाहा है लड़की कोलकता से आती है पश्चे बंगाल में जब किसान अंदोलनकारी नेता गए थे तब उनके साथ वो दिल्ली आई थी लड़की के साथ ट्रेन के अंदर भी गलत मेंवार होता है लड़की बकाइदा इसकी शिकायत भी करती है उन नेताओं के साथ जिनके साथ तो आई थी लेकिन उसके बावजूत उसे टीकरी बॉटर ले जा जाता है उसको एक टेंट के अंदर रखकर मजबूर किया जाता है कि वो उसी टेंट को दो और लोगों के साथ शियर करें उसके बाद उसके साथ बलतकार होता है और उसके बाद लड़की कोविट पॉजिटिव हो जात कि कैसे उसके साथ अत्याचार हुआ, कैसे उसके साथ दुशकर्म हुआ और कैसे उसकी मौत हो गई, लेकिन किसान नेता इसके बावजूद भी F.I.R. नहीं लिखवाते हैं, F.I.R. लड़की के पिता लिखवाते हैं, सवाल यह है कि क्या किसान नेता खुद जज और खुद अदालत हो गए हैं, सवाल यही भी उठता है कि किसान आंदोलन के नाम पर कोलकता से लाई गए लड़की के शामुहिक दुशकर्म के जिम्मदार, क्या किसान नेता नहीं हैं, क्या है पुरा मामला, आईए सबसे पहले वो देख रहते हैं, तो सवाल यहां पर कई सारे हैं, क्या किसान नेताओं ने इस पूरे सच को चुपाया, क्या किसान नेताओं ने लड़की से बलककार की बाद चुपाई, किसान नेताओं ने उसे शहीत का दरजा तो दे दिया, लेकिन क्या उसके साथ जो सामुहिक दुशकर्म हुआ, उसकी बाद को जान बूच कर छिपा कर ये कई सारे सवाल किसानेताओं पर उड़ रहे हैं? इसका जवाब आप हमारे मोबाईल एप को डाउनलोड कर सकते हैं आप हमारे ट्वृटर हैंडल पर जा सकते हैं और शाथ किना आप हमारे Facebook से पेज पर जाकर भी वोट कर सकते हैं कारित्रम के बारे में अगर आपकी तो आपकी कोई राय है जो हमेशा से किसार अंदोलन का विरोध करते आए और उनका ये कहना है कि किसार अंदोलन की मुद्दे जो है वो जायज नहीं है मेरे साथ लेपके निता विवेक शी वास्ता जुड़े हुए है मेरे साथ चौधरी सवित मलिक है जो किये किसार निता है और इसकी पूरे किसार अंदोलन से जुड़े हुए है सबते पहले सवित मलिक जी मैं आपके पास आना चाहूंगा और मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि सवाल ये है किसार नेताओं ने इस पूरे मामले को छिपा के क्यों रखा ये बता है ये लड़के की पिता को F.I.R. क्यों दर्च करने पड़ी योगेंद्र रियादों को ये पूरी जानकारी थी लेकिन उसके बावजूद भी उन्ह हुआ जब भी पिता जी साथ में थे इनका अस्तिकलस लाक है मंच पर रखा गया उस वक्त भी वो साथ थे और सब लोगों ने मिल बैटके बात किया और दिन बाद 10 दिन बाद क्यों F.I.R. करते हैं उसके पिता जी और वो खुद प्रेस वारता करके ये कह रहे हैं कि हम दो लोगों के उपर आरूप लगारे हैं अब मतलब आप आप जो लड़की जिसकी दुख़त म्रत्य हो गई उसी के पिता पर सवाल उठा रहे हैं आपको लगता है पिता गलत शिकायद करेंगे इसलिए और उनकी बैटी की दुख़त म्रत्य भी हो गई है उसके बाद पिता ग कर दिया है किसानों ने जब भी इसके लिए कोई भी उनको पता लगा तुरंत उन लोगों को अपने अंदोलन से बाहर किया है और आज भी सजा दिलाने में उनके साथ रहेंगे हम लोग लड़की के साथ खड़े हुए हैं वहाँ पर इतनी सारी आपने फायार किसान नेताओं को यह पता नहीं था किसान नेता लगातार लड़की के पिताजी के टचमें थे उनकी लगातार बात हो रही थी जो भी हुआ है उनके बात्चीत करने के बाद हुआ है और उनके पिताजी नहीं अफायार कराई है और अगर मां कुछ भी गलत हुआ है तो संय तो आप लोगों ने क्यों भी कराई साथ जो कुछ हुआ टीक्री बॉडर पर हुआ किसान अंगोलन के टेंट में हुआ अरे आप तो अभी सवाल उठा रहे हैं कि दो लोगों के नाम है छे के खिलाफ फाइयर के हो गई और आप दंदात्म करवाई की बात कर रहे हैं वह सारे लोग ऐसे हैं जो लड़की की मदद कर रहे थे उनको भी एफाइयर कर दिया है, तो इसका मतलब आपक। जानकारी थी लड़की के साथ क्या हुआ इसका मतलब आपको जानकारी थी कि लड़की के साथ मलतकार हुआ और आपने जबरन उसको शहीत का दर्जा दिया अब ये निराधार बनाया जा सकता है दस तिन बाद क्यों F.I.R. हो रही है किसानों ने सह सम्मान उसका अंतिम संसकार किया है उसकी यात्रा निकाली है नुपर चर्मा जी जुड़ गई है मेरे साथ भारती जन्तापाटी की राश्ची प्रवक्ता नुपर जी ये पिता पर ही सवाल उठा रहे है ये किसान नेताओं को इस पूरे मामले की जानकारी थी उन्होंने इस बात को अपने जॉइंट सेट्मेंट में कल माना है देखे सबसे पहली बात आपने सबसे एहम सवाल पूछ लिया इपक जी कि अगर आपको सारी जानकारी थी तो खुदी क्यों नहीं एफायर दर्च करवा दी मैं आपको याद दिला दूँ जिस दिन ये बहार आया है कि ये एक करोना के चलते वे मौत हुई है एक जवान लड़की की उस दिन भी हम टीवी डिबेट पर बैठे वे थे और एक किसान ने का एक ही चीज़ पाडियल थे अरे जी नहीं उससे क्या होता है उससे क्या होता है हम तो नहीं उठेंगे मैं आपको एक बात याद दिला दूँ तो एक रिट पेटिशन हमारे एक कोर्ट में एक साथी ने अल्ड़ी दर्च कर चुकी है जिजीन ये टिक्री बॉर्डर पेस महिला की मौत की मृत्यू की बात भार आई थी और मैंने उन कुलीक से बात करी तो उन्होंने का कि ये क्या हो रहा है ये उस बिटिया का बलतकार हुआ था एक मृतिग लड़की के पिताजी जो चल बसी है क्या इतना बड़ा जूट बोलेंगे जिरों ने अपना बच्चा गवा दिया और इनके साथ ही योगिंदर यादा जिसने आज तक अभी घास नहीं हुआ है खुगाई होगी लेकिन तमाम बाटरों पे इस तमाम किसान प्रदर्शन पे सबसे आगे रिख रहते हैं वो सबसे पहले कहते हैं मुझे पता है उनकी डोक्तरी हुई होगी ऑस्पिटल में है करोडरों के उपर जो करोण संक्रमन के आज जीते जाकते रिस्क को हर रोज देख रहे हैं उसे निपट रहे हैं उनके टीके करन का कुछ नहीं है ये दो वक्त की दो रुबे की राजबीती चल रही है इंकी दीपक जी लेकिन आज सच्छा ही है बाहर आगे और आज मैं बखी के रुबटे के रहे हैं से दो लड़के आमाद्मी पार्टी के कारे करता है जिनके नाम आए बलतकार के अंदर कहा है वो लोग योगेंदर यादब का है जो हर बास पे बोलने को आ जाता है टीवी जी वी कि बताये है आप लोग्ता दूनते हो आपके बसकी कुछ नह किसानों को बदनाम करने का आप लोग कहते हो नक्सली है तो आप लोग को नहीं किसानों की इन चिता है तो आप क्यों नहीं पिलापकर वा देते आप को नहीं किसानों को डूपकर बर जाना चाहिए कि उनके अंदोलन के तले ऐसी बात हो रही है किसान संयुक्त मोर्चा पहले दिन से कह रहा है अरे भाई अभी तो आप डिफेंड कर रहे हैं कि दो की जगे छे की किलाव यार क्यों हो गई यह कभी किसान अंदोलन था ही नहीं जो प्रधान मंत्री की किसान नीदी योजना के तहट पैसे पहुंचते हैं असल किसान अंदोलन नीथा यह बंगाल अंदोलन था आप कहरें किसान अंदोलन नहीं है वाटिरों का भी तो इतने किसानों से क्या भी लापास हो जाएंगे उसके बाउजोति माने सरवच ने ने कहा कि औरतों और बच्चों का कोई लेंदेन नहीं है पीज़ा पार्टी चल रही है डिस्को चल रहा है कि यह दोनों को रोगूंगा मेरे एक दर्शक यह जैसवार वारा नसी से मेरे एक दर्शक यह जैसवार है यह क्या नहतिक अधिकार है आप किसान अंदोलन जारी रखने का बिल्कुल नहीं दिपाई जी यह लगता ही नहीं कि किसान अंदोले नहीं कर रहे हैं यह तो बस दो तुके की राजनीत कर रहे हैं आपको नहीं लगता कि अभी एक लड़की के साथ बत्तीमी जी और रेप का मामदा सामने आया है इतने दिनों में और कितने हुए होंगे जो स किसान नेता बताईए किसान नेता जकतार सिंग बाजवा जी आपके आंदोलन पर यारूप लगे हैं ऐसे में तो आपको आंदोलन को वाइंड अप कर देना चाहिए बलतकार और हत्या जैसे गंबीर आरूप दुखत प्रतिय जिस गंबीर आरूप आपका वेबसाइट चला रहे थे जो आपका सोशल मीडिया चला रहे थे आप लोगों के साथ कुछ भी गलत हुआ तो उसके साथ समेजना पूरे किसाम होचा की है उसकी जाच होनी चाहिए उसे लियाय मिलना चाहिए और अगर और यह किसाम अंदोलन को भटकाने की किसाम अंदोलन को तोलने के कर शादिश है इसकी भी जाच होनी चाहिए तुड जानाने दीजीन, एक लौती महीला, उनकी संब्वेद्ना उस बिटिया की जिंदगी वापिस लादेगी, उसकी इजद आपरू वापिस लादेगी, उस पिताव पिताव जी आप कैसी बात कर रही हो, वो वो पुलीग सेन्गर आपका जो बैज़ा सेयर में, वो उसकी कि अब दूदी के बेटी की हिदत आपको के साथ मेरी बहाइं को इधिकार नहीं पर दिए इन समके उमने वह वह आपको को इसे जनता पर्टी को को सजोरी पहिरा के अदर ले मादा आएगा कि अब दूदी के अब दूदी को सब्सक्राइब करते हैं देखो सबसे पहली बात तो दीपक भाई ये है कि मलक साब ने ठीक नजर आते हैं का कि छे लोगों के उपर परचा दर्जनी होना चीए था साथ लोगों के उपर होना चीए था ये योगंदर यादव जो है इसके उपर भी परचा दर्जनी होना चीए था उसका कारण यह है कि योगंदर यादव को कूई भी जानकारी थी गटना करम की योगंदर यादव को मालूम था कि इस लड़की के साथ सामुहिक दुषकर्म हुआ है और योगेंदर यादव और अन्य जो के साथ नेता है उनकी चुपी के दो-तिन मेतुपुन कारण है पहला कारण यह है कि कि अद्मिशन ओफ करोना या कोविट-19 की मौझूदगी जो इनके टेंटों तक यानि की बॉर्डर के उपर जहां पर यह लोग जमाना बनाए बैठे है यह पहुँच चुका है कोविट यह उस चीज को स्विकारना नहीं चाहते क्यों फिर कोविट के दर्शे ना तो लोकट हों गए और दूसरा इनको इस बात को कुबूल ना पड़ेगा जो एक नारेटिव बना हुआ है कि साब करोना वरोना कुछ नहीं है जैसे अभी बाजबा साब कह रहे थे कि यह सब सरकार की साजिश है बीजेवी की साजिश है कोविट-19 कुछ निए अगर एक महिला की अग साइए विवेक चिवास्तो को कि कहा तोचल डिसेंजिंग फालो हो रही है बेल गोलना है बहुं पर देखिये करोना आप निया जो कुम्ब में स्नान करके आए थे पर सेंट लोग इंफेक्टेड यह हो अधि जिंग ठिंग के आप में स्टीhen फिर रे चैनावत समझे moyens तुम वही हो तुम यह उतु तुम रे सिक री वही कर लीगों से कुल्ज़ वो मैं को कॉमुनिस्ट के खिलाफ हूँ मैं इस आना पर बीच में बोलने का नहीं अब सुनो देखिए अराजकतावादी हिंसावादी और अब बलतकारी हर किसम का आरूप लग चुका है इन बिचोलियों के अंदोलन के उपर क्योंकि किसान ना तो अरा जाता हो दूपर किसान बलतकारी है मैं कहा हर किसम का आरोब लगा है किसान ना तो भारत का किसान बालतकारी है ना अरज अतावादी है और ना हिंसक है मैंने गहाँ तुम जैसे जो बीच में कॉम्मिनिस्ट बैठे ना यह जाज़ड़ा पार्टी वादे कुछ नहीं कि होता है ऍार्ष जादी वादी का और सब्सक्राइव भादी आता है एक की मtamरे भारत कारी है और प्लीजश आगा कुंडूंच से closer तुम्हारा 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 घंका अज़न दिए बेटी और बहुत हो गई दुखत उसके साथ बलतकार हुआ और आप किसान निताओं के पक्ष में बैटिंग करते हुए चिला रहे हैं मतलब आपने इंसानियात और आपके अंदर नेतिकता नाम की कोई चीज नहीं है माफ कीजे का विवेगी आज ये बात बोल रहा हूँ मैं आपका बहुत सम्मान करता हूँ पर जिस तरीके से आप चिला रहे हैं और जिस तरीके से डिफेंड कर रहे हैं इस तरीके से और आपके से खीजिए नहीं है पोस्ट मॉटम में रेप आया अरे आपके आंदोलन का भी पोस्ट मॉटम होना चाहिए पता लगना चाहिए कि इसके अंदर कौन-कौन लोग शामिल थे और इसके अंदर कितने इसके अंदर क्राइम होएं आप कहते हैं कि साथ यह लड़की के साथ दुश्करम नहीं हुआ उस लड़की की अपने फादर के साथ टेलीफोन पाइब करेंगे और किसानों के खिलाब बोलता रहता है कोविड की जान की नहीं होई जब बात करते हुए एक मिनिट के लिए रुक चाहिए सवित मली कह रहे हैं कि दो की दो पर एफाय नहीं छे पर क्यों हो गई वो कह रहे हैं कि पोस्ट माटम में क्या रेप आया किसान अंदोलन के अंदर शामिल होने आई और उसके साथ बलतकार होती है और यहां पर यह लोग एक्स्क्लूजर है यह कुछ नेताओं के नाम ले रहे हैं भारत जंदा पार्टी ने आज तक किसी भी बलतकार के आरोपी नेता का पक्ष लेते वे टीप पे बहस करी मुझी खोला अगरे बलतकार अगर आपने लड़की के चाल चरेंगा तक करो आप लिए प्लिए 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 बहुत शरम की बात है कि आप तीन मर्द ऐसे बैखे हुए है जो बलतकार को संगी मानने को तियार नहीं है बलतकारियों के पक्ष्प चलाए जा रहे हैं तुम्हारे घर में पर दशेंगा तक करो है इसकी बेटी नहीं है इसकी बीवी नहीं है इसकी मान नहीं है इसकी मेरी बात करने दीजे मैं बलतकारियों के साथियों की बात सुनने नहीं हूँ इकलोथी बात करने नहीं है इसकी मेरी बात करने दीजे मेरी बात करने दीजे दीजे तो अपरादी का साथ ही अपरादी होता है, इनको ये बात पता हो नीची है कानून के हिसाब से, दूसरी बात मैं बता दूँ, एक प्रितिक लड़की के चाल चरित्र के उपर उंगली उठाना, इस जदाता शरमनाग कुछ नहीं है, कहा गया इनका प्राकाट गयांग, कहा ग जो है आपे रेड़ फोर्ड पे हुआता, 26 जन्वरी को ऐसी गैर कानूनी इसके लिए बात प्रितिक नहीं कर पाए, मैं आपके लड़की थी, उसने ट्वीट कर दिया था, दस दिन तक ट्वीट चिल लाते रहे, क्या हुआ उसका, इसके उपर भी फाइल खोली जाए, जो बलातकारी के साथ में पक्ष में आज बोर रहा हुआ है, जो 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 पर्टी में सबसे जाता है, आपके साथ है, खोली जो आपके लिए, एक मिल रुकिये, विनित सिंग मेरे एक दर्शक लटना उससे जुड़े हुए है, विनित क्या कहेंगे इस मान्वे पर, क्या आपकी बीश में दलाली कर रहे हैं और अपना नाल चंखाने के लिए इसी बाते कर रहे हैं, उनको भी सजा दिनी चाहिए, अगर ये कांड ये हादसाव उनके धर पर किसी मा बेटी के साथ हुआ होता, उनको पैसा लगता, और ये इतनी शर्मनाक बात हो रही है यहाँ पर, कि इन लड़की किसी घर की बेटी की साथ इस तरह से तुष्करम होगा, इसके लिए बिल्कुल बड़ास करने वाली शीज़े नहीं है ये ठीक है, सत्नाम सिंग, माफ की जगा, मेरे साथ सत्नाम सिंग सानी साथ जड़ गया, सत्नाम जी मैं आप से जानना चाहता हूँ, आपके साथी किसान नेतर डिफेंड कर रहे हैं बलतकारियों को, वो ये कह रहे हैं कि क्या लड़की का मेडिकल रिपोर्ट हुई, वो लड़ कि पर डाउट ठारें कि वाकई उसके साथ बलतकार हुआ, इससे जादा शर्मनाक बात आप लोगों के लिए क्या हो सकती है। और दूसरी बात, जो जिन अरोकियों पर अरोक लगाए हैं लड़की के फादर ने, उनके परवार ने, उससुचुकत कसान मूर चेका, कोई पार्ट नहीं है, उससुचुकत कसान मूर चेके तो जो चामल के पे लिए हैं, उनमें किसी के साथ भी उनकार बात चाहते हैं। पार्टन का कोई मेंबर नहीं है, जिनका आप नाम ले रहे हैं, वाई सब किसी भी पंजाब की तेश की किसी भी किसान मूर चेके साथ, उनका को रिलेशनशिप आप थावत की जिए, पंजाब में और जितने भी संगट में हैं, किसी संगट में हैं। फिर टीकरी बॉर्डर पर टेन क्यों लगा था इन लोगों का, पता ही है रमनीक जी। अची। मुझे लगता है रमनीक जी। मैंने ये कहा है कि भई, ये इस इस कॉल्ड प्लॉजबल डाइबरिटी, प्लॉजबल डाइबरिटी गार्ट ये कि जो अच्छा न लगे चोड़ दो, लखा सिदाना इनका नहीं है, दीप सिदू इनका नहीं था, दुबारा ने लिया, अब ये कहते हैं कि पहले, चनोत हैसार में बरवाला कॉंस्टिट्वेंस ही है, वहां से आम आदवी पार्टी का उमीदवार था, ये कैसे डिनाई कर सकते हैं, अच्छा अगर आप कहते हैं, तो आप ये माल लीजिए, कि आपका जो सारा का सारा अंदुलन है, वो राजदितिक हो चुका है, तो आप इसको आपको खतम करने में आपका भी फाइदा है, देश का भी फाइदा है, अगर आपको ये लगता है, ये लोग आपके नहीं राजदितिक लोग हैं, तो इसको बाइंड अप कर दीजिए, वैसे भी एपिरेमिक एक्ट लागू है, बुरी हालत है देश की, आप हर रफत हैं, अचा बताओ ये चलूनी के साथ क्या कर रहा था, ये अनिल और अनूप, ये अनिल मलीक और अनूप, ये चलूनी के साथ क्यों गूमते थे, चलूनी आपका आदमी है ये नहीं है, है के नहीं है, अगर है, तो आपको चाहिए कि आप चलूनी को भी बाहर निकालो, ऐस इसे इस बात को एक्सक्ट करें वहां के कुछ भी होगा आप तो प्लॉजबल डिनाइबिल्टी में लखा सिदाना आपका नहीं है यह बलतकारी आपके नहीं है वह दीप सित्व आपका नहीं है आपका है कौन आखिर आप खुद के नहीं है आप खिसान ही नहीं मेरी बात का आपको आपको इस बात को कहते है शरम आने चाहिए कि लड़की का मेडिकल हुआ क्या लड़की के आरोप क्या है लड़की के बारे में क्या हुआ आप लड़की के उपर एक बेटी के उपर जिसकी बलतकार होता है दुखाद म्रती होती है उसके उपर सवाल उठा रहे है समित मलिक जी ये सवाल इन्डोस्तान के नहीं नहीं पर आप आरोप लगा रहे है दीपद्ग म्रश्याजी आप आप लिए आदमी है ऐसी एक इंडोस्तान के इसां बाते आध ज़ख जाद नहीं बैठे ओ बनके इसी को खूशी के बलतकार को सपोर्ट कर सकते है क्या पर रोट कर वान तुमको दो सभितमनी चिकर मोगी किसान हो। लेकिन तुम जज्ज नहीं हो। तुम यहां फैसला है। तूम सुना सकते हो इसलाफ? तूम सुना सकते हो छेल बन गए? कि हम उनके उपर खारवाई करेंगे? हमने उनका टेंट नेता दिया, सहीत किसान मोचा ने बयान कियो दिया, सहीत किसान मोचा क्या पुलिस है क्या जइंगे? आप पुलिस पे सवाल उखा रहे हो आप जो अपने शरवात ही है एक लड़की जिसके जाथ बलत कारिवा उजो इस दुनिया में नहीं है उसके उपर उसके तुम किसान हो अब आप जिसको राजनी ते कुटा बला जाते हो अरे जब आप हर जगे फैन होगे तुम इनसान भी कभी नक्सानी का अरे तुम दो कुछ नहीं कर पाए तुम इस लाइप भी दिए तुम इस लाइप जवाब भी निए उनके उपर आरोप लगा आमने चेंट अटा दिया यह सईद किसान मोचा का बयान है पर मूबाइल पर है कल आपने पैयान निकाला एं फाइयर के बाद कि आरोप लगने के बाद हमने उनका टेंट अटा दिया खारवाई हो गए यह कोई जज नहीं है लेकिन मैं तीन चीज कहूंगी यह भाई साब यह रमनीजी के पहले जो बोल रहे थे केवल पंजाब-पंजाब की बात कर रहे थे अब कल से कह दीजएगा राकेश्टे कहता आपके नहीं है वो पंजाब से नहीं है योगंदरी आदव आपके नहीं है वो पंजाब से नहीं है अब लागना सब्सक्राइब बोलिए आपको कुरा मौका दिया मैंने आपके दर्शकों को ये देखके बिल्कुल भी अश्यर्यन ही होनी चाहिए कि जो एक महिला को बोलने नहीं देए वो इसको क्या वसू समझते होंगे क्योंकि लोग जहां-जहां जा रहे हैं देजभर में जरा इस चीज़ की जाच परताल हो कि किस तरीके से इनका जुन्ड जो लड़किया उठाता है और ये किस तरीके का क्या ये बलतकार और क्या ये कोविट से जो लड़की की यंग लड़की की तरीकों क्योंगी है असल खिसान तो खेत में हैं बलतकार ये ओंके साथी टीवी के ऊपर बढ़ आ रहे हैं और एक महिला को बोलने नहीं देए इनक जहन में इनके दिल दिमाग में आपको लगता है इज़त होगी जो एक मृत्तिक लड़की की आप इसके बड़े बड़े गुमागार है जिनकों की बॉटी के बारे में नसूच कर दिया है और बहुत सरंगर हो लानत है आपके उपर आपके बलाद करी आपके बहु में जो कर लो एक मिर्टेक लगी की इसके बेज़त किया है एक लगते बार की पतुवा लगेगी तुमारे को अपने इंदुशनी वाला पड़ा था एक्जान आपके बड़े बिटिया की इसक रूटी है ना और तो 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 प्रबड़ा रहो उसके साथ में उसके बड़त का करोना पर आपके कुछ नहीं है आगा देश को पचलना है तो इसकी बादेकर बेच जाओ तो इसकी पार नहीं है पूरा करोना ठीक हो जाएगा मैं अगाज लगाँगे एक लड़की की तरह कि माइलोड सर वो च्डीय बेटे वाले इन लोगों को मास मत करना इनके हाथ में बलातकार और फून है तिल्कुल जिल्कुल यह लाद कर नापकरीयों को बलातकारीयों को बल्ली चाहिए और बहर की साल्शेट है और भारती जं मैं विवेक शिवास्तों के पास जाऊंगा विवेक शिवास्तों आपको अभी भीस तो आपको अभी से कबांघी करने का जवाब दीजिए जिस आंदोलन के हाथ एक लड़की के बनतकार और खूल से सर है क्या उनके पास अभधकार बच्टा है पताईए सर मुझे 20 सेकेंड अंटरॉप्टेड चाहिए इस देश की हर लड़की भौमूल्य है इस देश की हर लड़की को सुरक्षित रहना चाहिए कोई भी लड़की हो किसी पार्टी कोई अंदोलन हो उसके साथ अगर बुरा हुआ है तो बुरा है और हमें मानना चाहिए कि बुरा है और एक्शन होना चाहिए मैं नहीं डिफेंट करना किसी बलातकारी को लेकिन अगर एक हाथसा होता है और उनको आप्रिफेंट करें ते भी वेंट वातों जी माफ किज़िए का डूपके मर जाना चाहिए चुल्टूबर में जो एक लड़की करेक्टर पर सवाल उड़ा रहे है उनको जो एक लड़की के साथ बुरा हुआ है सब्सक्राइब सब्सक्राइब प्लीज नुपुर जी प्लीज बीच स्वेपे मत बोलिए मैं सीधे मंत्या कहले के भाज सब्सक्राइब ममत्या काले जी तर्क दिया जा रहा है क्या लड़की का मेडिकल हुआ दस दिन बाद फाई आर क्यों होई लड़की की दुखन रत्ती हो चुकी है किसान आंदोलन से इनका क्या लेना देना ये तो आंदोलन कारी थे ही नहीं जो आंदोलन में इनके साथ कोलकता गए कोलकता से वापस आए इन लोगों का अंदोलन से कोई लेना देना नहीं है दो लोगों के खिलाफ आ रोप था छे लोगों के खिलाफ फायर क्यों हो गई ये तर्क दिये जा रहे हैं धन्यवाद दीपाक जी देखे बहुत ही बहुत ही शर्मनाफ और सेंसिटिव मुदे पर हम बात कर रहे हैं और मुझे दुख हो रहा है कि किस प्रकार से इस पैनल पर बैठे वे मेरे भाई इतनी जोर जोर से चिला रहे हैं उस लड़की की 25 वर्ष की उस लड़की की आत्मा उपर से देख रही होगी तो सोच रही होगी कि राजनीती उसकी लाश पर उसकी मौत पर और उसकी अस्मिता पर करते वे किसी के दिल में दर्द नहीं हो रहा है वेस्ट बेंगॉल से 25 साल की लड़की लाई जाती है सयुक्त किसान मोर्चे के साथ के मदब के लिए वहाँ पर बिठाते हैं उसके बाद उसका रेप होता है और आज उस लड़की को उसके परिवार को उसकी असमिता को उसकी मृत्यू को कटगरे में खड़ा किया जा रहा है आशकको क्या रखका है बैता की किसानों को छूंब कर रही है खुषनाम करने करने के लिए और जब इस देश के किसानों ने आपको फूर गिया लड़ कि आड़ को खाल गिए प्लीज करेंगे उसकी मौत के बाद दीपक जी इनको बोलिया ला कि थोड़ी सी तो संवेदना दिखाएं दीपक जी नाइस तो सोचे एक लड़ी की इसकत और असमिता की बात हो रही है पार्टी की शकर नहीं है कि वो विमन इशूस के उपर बोले हम बिल्कु लेट भी है और बाइलाओं के साथ ख़ड़े हैं लेकिन आप महिलाओं का इस्तेमान सुर्ण पॉलिटिकां स्कॉर्ट को सेटम करने के कर रहे हैं विदेट चिवात तोटी मैं आपको अट्योट आउं करूँ जाफिर दिक्कत होगी तरीके से निलाम करते हो और फिर इतने गंदी तरीके से आप आगर के पैनल पर बात करते हो इस तरीके से आप बात करती हो आप मुझे बोलने नहीं दे रहived हैं आप सोचे, आप एक महिला को पैनल पर बोलने नहीं दे रहे हैं, तो आप महिलाओं की क्या इज़द करते होंगे? क्या इज़द रखते आप महिलाओं की एक दर्शा रहे हैं, भाई साफ, बहुत अच्छा कि आपने अपना स्वरूप दिखाया, हम आपकी साजिश्कों जानते हैं, पूरी पबलिक आपकी साजिश्कों जानती है, कि आपकी लड़की में आपका ना को इंटरस्ट है ना समगेतना, आपका इंटरस्ट है कि नरेंद्र पोदी किसी तरह कैसे किसानों को पत्राम करें, और किसानों का अंदोलन खतम करने के लि कि जवान ने इतनी मैला का बैटी है। इंसानीयत है आपके अंदर, मैं हाथ जोड़ के आप पर लिएक से वाइड़ कर रही है। विवेक की मैं आपको डूंगा, मैं आपको बीच में नहीं बोलने दूंगा, मैं सीधे सवित मलिक जी के बाद जा रहा हूँ सवित मलिक जी जब क्या ये हकीकत नहीं है कि सवित किसान मोर्चा के डिलिगेशन के साथ 25 साल की वो बहन कोलकता से आई थी क्या इसको डिनाई करेंगे आप इतने वरिष्ट पतरकारों मैंने पहले भी कहा आपके साथ के बहुत कम लोग हैं आपको हम बच्पन से देखते आ रहे हैं लेकिन आप एक बात बताईए अगर लड़की आई अपनी इच्छा से आई वो गरवालों के टचमें थी उसके पिता जी भी आगे उस्पिटल में उ हमको बोलने नहीं दे रहे हैं अगर यह जूट बोलेंगी गलत बोलेंगी तो इसको कोई न टोक है अगर इनको इतनी सम्वेदना है 116 सांसा दिल के जो है किसान मोर्चा के नेताओं के साथ ट्रेंड में आई थी जहां पर सबसे पहली बार उसका बलतकार हुआ सवित मलिक जी जो डिनाय करेंगी आप बताईए किसान मोर्चा के जो 40 लोग है वो कोई उसमें नहीं था और ये जो कह रहा हूँ वो दोनों आपके सोशल मीडिया के किसान मोर्चा के रहें कि 40 लोगों में नहीं थे तो ट्रेंड में कैसे हैं उनके साथ इन से पूछे पूछे रम निक बाते पूछता हूं उनका उत्तर दीजेगा प्लीज आपका बहुत मैं आभारी आपका आभार विक्त करूँगा पहले तो मैं एक बात वाज़ तोर पे परकी का बलतकार हुआ वो टेंट बीजेपी वालों का था क्या और तीसरा यह आंगल बीजेपी वालों के खड़ा कर रखाया क्या है क्या सब्सक्राइब करोना जो है यह बारत के ऊपर नाजिल हुआ है यह बारती जिनता पार्टी के आईटी सेलने तो नहीं बैठके ऑफ बैठी वालों के खाड़ना भी बंगाल डरिया नाजिए अबरोट की जोट देने का वादा किया तक भी परिजय में पर्देश्मा कर आदेंगे तुम्हारे दिमाग में फरक है कुछ थोड़ा सा कामों में भी आगे क्या सुनते कमो अनूब चनौत है यह आम अध्री का है यह नहीं है इसका मतलब है कि तुम्हारे को बात बुरी लगे ना कि नहीं है है कि तुम्हारे करें कि मैं करूंगा खिलाफत करूंगा तुम जैसे लोग मैं दोनों को रहा है समीच जी मुझे मतलब समीच जी मैं आपको मैं आपको इतने अच्छे तरीके से जानता हूं समीच मली जी लेकिन आज आज आपका आपका बयान सुनके मुझे दुख हो रहा है अब कैसे ये सवाल उठा सकते हैं कि लड़की का क्या मेडिकल हुआ लड़की ने क्या रोप लगाए आठ दिन बाद फायर क्यों कर आई क्या किसी ने उसको भरमाग जिया तरह आच्छर हो रहा है मैं सीधे गोपाल अगरवाल जी के पास चलूँगा गोपाल अगरवाल जी क्या इनके पास नहतिक अधिकार है अब आंदोलन करने का जिस आंदोलन के बैनर तले जिसके टेंट के अंदर एक बेटी के साथ परत्कार होता है देखे दीपक जी सबसे बड़े दुख की बात है कि जिस तरह की घटना हुई उसके लिए शर्मसार होने के लिए उस माबाप और बाप से और पूरे देश से माफी मांगने की बजाए ये श्वेत मलिक और ये सब लोग इस तरह से उसको दबाने का प्रयास कर रहे हैं इसका मतलब सफ़च्ट है कि ये लोग उस पूरे क्राइम में इन लोगों का इन्वाल्मेंट है इन्वाल्मेंट क्राइम किया नहीं किया यह इन्वेस्टिकेशन होगा लेकिन उसको छुपाना दबाना और वैसा माहोल क्रियेट करना या पूरा एको सिस्टम जो इन लोगों ने क्रिमिनल्स का वहां पर इखटा कर रखा है टिक्री बॉदर पे वह पूरी तरह से इसकी जि इतियास है आजाद भारत में सबसे ज़्यादे करप सबसे ज़्यादे क्राइम और सबसे ज़्यादे पलातकारी इस बीजेबी पार्टी में जो यह बात बहाने में बैट नेजरा चैनल में अरे खुछ सरब करें खुछ चुलू आप आनि बात कर रहे हैं माफी मांग लिज इसका मतलब आपको शरम नहीं आ रही है आप पहले इस बात का जो यह जो दुर्धक अरे भाईया उसको शरम आप मांगी तो मांग लो गोपाल जी और आपको के साथ जो नरेंद्र मोती डांस करते हैं उसमें शरम नहीं आती आपको अरे हमें हात रही है ठीक है मैं सब को रोगूँगा ममता काले से शुरुआत करूँगा सानी जी भी आठ उतार है उनके बात भी चलूँगा ब्रेक के बात देश की बैस में हम हम हाँ बात कर रहे है किसान अंदोलन के काले अध्याय की किसान सोचल आर्मी नाम के एक संगटन के साथ जो किसान आंदोलन से जुड़ा था टीकरी बॉर्डर पर जिसका टेंट लगा था और सोशल मीडिया सपोर्ट कर रहा था वो इस आंदोलन का उनके साथ एक बेटी कोलकता के उनके प्रदर्शन के बाद उनहीं की टीम के साथ 40 लोगों की टीम के साथ दिल्ली आती है ट्रेन म और दिल्ली में टीकरी बॉर्डर पर उसके साथ बलतकार होता है उसे कोरोना का संक्रमन हो जाता है और उसके बाद उसकी मौत हो जाती है कल इस मामले में फाई यार हुई की मैं सीधे अपने पैन को इंटियूस करता हूँ मेरे साथ इस वक्त गोपाल अगरवाल बीजेपी से मेरे एक दर्चक है अनिल क्या कहेंगे इस पूरे मामले के बारे में दीपक जी आपको बहुत-बहुत सादूवाग है कि आपने जलंत मुद्दे को सबके सामने देश के सामने लेकर आए जो पैनल पे लोग बैठे वो इतने संविदन हीन है कि वो अपने बचाव में ही क नाम हमेशा और आगे एड होते जाते हैं ये कोई नई बात नहीं है और अभी आपके ही टीवी चैनल पर में देख रहा था कि योगिंदर यादव जी ने एक इंटर्व्यू में कहा है कि 24 तारीक को ही उन्हें पता चल गया था कि लड़की के साथ ऐसा कुछ हुआ है उन्ह एसा मुद्दा है जिस पर पूरा देश ये चाहता है कि उस लड़की को हमें न्याई मिलना चाहिए कोई भी बाप अपनी बेटी के ओपर ऐसा बात नहीं कर सकता बिल्कुल सही का अनिल जी और उसी की लड़ाई लड़ेंगे लेकिन मैं बड़ा दुर्भागी पूर्ण ब इस पर सकत कारवाई करने का फैसला लिया मोर्चा की टीकरी कमिटी के फैसले की मताबिक किसान शोशल आर्मी नामक सगठन के टेंट बैनर आदी चार दिन पहले हटा दिए गए है ये चार दिन पहले टेंट और बैनर आटा दिये बलतकारियों के और इसको वह सारवजनिक भी कर रहे हैं मंता क्या कहेंगी और इस पर योगेंद्र यादा हो चडूनी सबकी साइन है कि सोचिए अब दीपक जी आप देखे ना आप ये दर्शाता है कि उस लड़की जिसका रेप हुआ जिसके जिसके मृत्य हो गई उसके जीवन और उसके उसके जो चरित्र था उससे इनको कोई लेना देना नहीं था ये जो अभी आपने बयान इनका पढ़के सुनाया है जो सयुक्त किसान मोर्चे का ये शर्मनाद नहीं है ये दुख की बात है ये दर्शाता है कि ये कितने समवेदन हीन लोग है ये दर्शाता है कि महिलाओं को ये सिर्फ और सिर्फ वर्थन में इनके सामने वो लड़की बिचारी उसका रेप होता रहा और ये मूख दर्शक बन करके बैठे रहे जो आप सारे के सारे साइम कर रहे हैं योगेंदर यादव हो चडूनी हो इन लोगों को शर्म नहीं आती है इन लोगों को यह नहीं लगता है कि कैसे ऐसे करवा सकते हैं ये वो बच्ची इन पर भरोसा करके इतनी दूर से वेस्ट बेंगॉल से इनके साथ इनकी मदद करने के लिए आई उस मदद का इनों ने ये बद्दा दिया उसको रेप करवाया उसका सयुक्त रेप हुआ और उसके बाद लड़की मर गई और आप बोल रहे हैं कि उसके पिता जी जूट बोल रहे हैं उसके साथ को इस तरीके का कृट्य ही नहीं हुआ था हमें तो जानकार ही नहीं थी हमारा इससे लेना देना नहीं है अरे टीकरी बॉर्डर के जो आसपास के गाउं है न मैं आपको बताओं वो पहले से बहुत समय पहले से वहाँ पर ब बाबा हो चाहे ये योगेंदर यादव हो चाहे चडूनी हो चाहे ये सो कॉर्ड चालिस किसान नेता अपने आपको बुलाते हैं ये लोग अरे किसानों को भी इनोंने बदनाम कर दिया और आज एक बेटी उसको भी लोगों की भोग बिलास की बस्तु समझ करके उसकी बली चलवा दी है उसको खत्म कर दिया उसकी असमिता लुटवा दी और अब आकर के बैठ करके इस तरीके के शर्मनात बयान लिख करके उनको पान देते हैं ये उस 25 वर्ष की बेटी को शर्मशार करके उसके जन को शर्मशार करने की ये लोग कोशिश कर रहे हैं धिकार है इन लोगों पर और लानत है इन लोगों पर एक नारी होने के नाते मैं तो हमेशा ये बोलूँगी कि इश्वर ना करे ऐसा जोई पुरुष अगर इन लोगों का ममता जी एक मिनिट मेरा एक बड़ा सीधा सवाल है सवित मलिक जी सवित मलिक जी 40 लोग आपके कोलकता गए अगर इन 40 लोगों का अंदोलन से कोई लेना देना नहीं था तो दोनों आरोपी इसमें क्यों शामिलते उस ट्रेन के अंदर क्यों थे इसके अगर आंदोलन कारी थे आपके नेता थे उनके साथ उनका रिजर्वेशन क्यों था जवाब इसका सवित मलिक जी जी पब जी हम पहले से कह रहे हैं अगर उस लड़की के साथ जिस भी लोगों ने जो भी गलत किया है उनको सजा मिलनी चाहिए अगर क्या होता है अगर क्या अगर क्या होता है आपको एक ही चीज दिखती है तहीं कुछ हो जाए सीज़े किसान आम दो भी चती है अनलेस आपने भारत की नागरत की सरकार हमारी सावित मालिक जी आप जूट बोल रहे हैं आप लोगों ने तो टेंट हटा के अपने करतव भी की तेंजली समझ ली ती इपक जी रहे हैं कि कोई लेना देना नहीं तो ये उस टेंट में क्या कर रहे दे जिसमें 40 किसान नेता थे समीजी रुग जाई है रमनीक मान और फिर विवेक के वाद तो दीपक जी पहला उसको वहां से बंगा से बर्गला के लेके आए दूसरा उसको समय पर बड़ा उप्लबन नी करवाई उसके पितां को प्रिवार को बहुत जान करी भी ती लूकेशन वी अगर ये तांट नहीं था उसके बाद ने क्या क्या अरे घुल्बन अरे जिन्विन्ग अरे अ लाल दूसरा पाड़ी जार दोने के लिपक जी जब सीधे तरिके से जाड़ने कुए तो यह कहा नहीं कर पाए हैं और इतने ब्लेटेंट नहीं कर रहा हो दोशियों को सजा दीजिए लेकिन उस लड़की के बनाट की आड़ में किसान नेता ने परिश्टा दर्जिनी की मांदोलने को जोगन दर्यादत कहता है कि अभी परिश्टा जी उनके तोड़े संसर मेरे काइदे से काइदे से कलके से सहीध किसान मोचा के बयान के बाद इन नेताओं पर यारो क्योंकि इन्हों ने ही वो टेंट प्रोवाइड किया जहां बच्ची ने साथ पर रतकार हुआ देखे डिफ़क जी ये बात बुल पर्षट है कि या किसान अंदोलन नहीं हैं ये क्रिमनल्स तुने या तो राष्ट दों की बात करते हैं टिरंगा को अफ़ाण करते हैं लाल के लिए पे जिस तरह का काम करते हैं विदेशी ताकतों के साथ मिल के काम कर रहे हैं और क्रिम सब्सक्राइब और लोग परशेंट मेरे दर्शक बोल रहे हैं सवित मरीजी कि आप लोगों के खिलाः फाईर होने चाहिएं मताकाले जी क्या सई इतिसान मोचा के इस बयान नहीं होनी चाहिए दीपक्ची धन्यवाद ये बोलने के लिए मैं बोलने से चूप गई थी बिल्कुल thousand percent होनी चाहिए हर एक के खिलाः होनी चाहिए ये लोग बहुत बड़े दोशी उस बेटी के और परिवार के ञखिता के दोशी है समस्दाइश कर्ण करूना जाए किसान नेताओं के किलावे फायार नहीं होनी चाहिए वो कह रहे हमें जानकारी थी हमने चार दिन पहले टेंग टटा दिया लगता है जी पांचु अबे सुनने ही पा रहा है मैं यही पर यही पर इस बहस को रुकूँगा लेकिन चलते चलते गोपाल जी क्या किसान नेताओं पर फायार नहीं होनी चाहिए बिल्कुल होनी चाहिए और दिल्ली सरकार को भी बर्खाश करना चाहिए उनके नेता यहां पे लगे हुए एक के बाद एक क्रिमिनलिटी सामने आ रही है और योगें रियादो जैसे गद्दार है बिल्कुल मैं तो कहना चाहूँगा कि जिन्होंने पूरे देश को रैंसम कर रखा है जिस तरह से क्रिमिनल्स को वाँ पाल रहें केवल अपने आंदोलन और ये राकेश टिक है अपने पैसे कमाना और लोगों को बेवकूप बनाना और उस आंदोलन को चलाने के लिए जिस तरह से क्रिमिनल्स को पाल रहें चाहे वो कालिस्तान, एलिमेंटो, आईएसाई हो चाहे अब ये नया रूप से रेपिस्ट और इस घटिया अस्तर तक ये पहुंच गए कि रेपिस्ट वगेरे को भी सरक्षन दे रहें, क्राइम हुआ है, उसको चुपाने का जो प्रियास का है, ये क्राइम से भी बड़ा क्रिमिनल एक्ट है इन लोगों का, और अब जरामी रिकोर्च नहीं है बिल्कुल सही का, आपने तो यहीं पर में रुकूँगा, मेरे 92% गोपाल जी दर्शक के कह रहे हैं, कि किसान नेताओं के खिलाब इस मामले में 5.1 होनी चाहिए, हम यहीं चाहते हैं देश की बहस में, हमारे दर्शक भी यहीं चाहते हैं, कि उस बेटी को इन साथ मिले, ज झाहते हैं, कि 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 झाहत